हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learn technical में। फिर से दोस्तों लेके आया हूँ नई जॉब की इन्फॉर्मेशन। रिक्रूटमेंट आ रही है दोस्तों एनआईटी की तरफ से, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की तरफ से, जिसमें कि आप नॉन टीचिंग स्टाफ की पोजीशंस के लिए आवेदन कर सकते हैं ऑल ओवर इंडिया से। आवेदन करने की कोई भी फीस जो है वो नहीं रखी गई है और ऑनलाइन मोड से आपको अप्लाई करना है। एनआईटी के बहुत सारे सेंटर्स हैं ऑल ओवर इंडिया में, उन्हीं में से एक सेंटर ये है। अगर सिलेक्शन होता है आपका तो वहीं पे आपको कैंपस में रहना पड़ेगा, वहीं पे खाना होगा और उसी के साथ वहीं पे आपको काम करना पड़ेगा। अच्छी खासी सैलरी भी मिलेगी यहाँ पे। पे लेवल जो है वो अलग अलग हैं अलग अलग पोजीशन के लिए। बहुत सारी पोजीशंस में एक्सपीरियंस मांगा गया है, वैकेंसी कम है, लेकिन बहुत सारी ऐसी पोजीशंस भी हैं जिसमें वैकेंसी भी ठीक है और यहाँ पे जो है उनमें एक्सपीरियंस भी नहीं मांगा गया, तो आप फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो डिटेल में हम लोग बात करने वाले हैं इसके eligibility criteria के बारे में, selection process के बारे में, कैसे आपको अप्लाई करना है उसके बारे में। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपको हर एक चीज़, हर एक डिटेल का पता चल जाए। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ कि यहाँ पे आवेदन करने की कोई भी फीस नहीं रखी गई है, तो बिना फीस के आपको जो है वो अप्लाई करना पड़ेगा। वैकेंसीज की बात करें तो 55 टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं, जिसमें कि सबसे ज़्यादा vacancies technical assistant, SAS assistant और जूनियर इंजीनियर की पोस्ट के लिए है। सीनियर असिस्टेंट के लिए भी यहाँ पे चार वैकेंसीज है, सात वैकेंसीज सुपरिटेंडेंट की पोस्ट के लिए है। उसके अलावा बाकियों में सिर्फ और सिर्फ एक एक जो है वो पोस्ट है। बाकी ये registrar, deputy registrar, assistant registrar, इन सभी में तो काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस मांगा गया है, किसी में तो 10-10 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। लेकिन आपका मेन फोकस रहना चाहिए ये रिक्रूटमेंट में सीनियर असिस्टेंट की, टेक्निकल असिस्टेंट की, एसएएस असिस्टेंट की और जूनियर इंजीनियर की। अगर आप इनमें से जो है वो आप किसी में जो है आपका eligibility criteria फिट बैठता है तो यहाँ पे ज़रूर आवेदन करिएगा। एक एक करके बात करते हैं eligibility criteria की। सबसे पहले सुपरिटेंडेंट की पोस्ट के लिए बात कर लेते हैं। डायरेक्ट मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट है, बैचलर डिग्री आपने कर रखी है, किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। साथ में आपको कंप्यूटर एप्लीकेशन की जानकारी होनी चाहिए, वर्ड प्रोसेसिंग की, उसके अलावा माफ़ कीजिएगा वर्ड प्रोसेसिंग की, उसके अलावा जो है वो स्प्रेडशीट की। और यहाँ पे एज लिमिट जो है वो तीस साल रखी गई है, आपकी एज अठारह से कम और तीस से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। टेक्निकल असिस्टेंट के लिए भी यहाँ पे डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, बी बी टेक एम कर रखा है, रिलेवेंट फील्ड में आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा बैचलर डिग्री है साइंस में, बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। मास्टर डिग्री कर रखी है साइंस में, फिफ्टी परसेंट के साथ आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। तीस साल यहाँ भी मैक्सिमम एज लिमिट जो है वो रखी गई है। उसके अलावा दोस्तों एस ए एस असिस्टेंट के लिए यहाँ पे जो है वो फर्स्ट क्लास बैचलर डिग्री कर रखी है आपने, फिजिकल एजुकेशन में आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। साथ में स्ट्रॉन्ग रिकॉर्ड आपका होना चाहिए, आपने पार्टिसिपेशन करा होना चाहिए स्पोर्ट्स में, ड्रामा में, म्यूजिक में, फिल्म में, पेंटिंग में, फोटोग्राफी में, जो कल्चरल एक्टिविटीज़ होती हैं उनमें, तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर इंजीनियर के लिए B B tech civil electrical engineering वाले आवेदन कर सकते हैं, इसके साथ डिप्लोमा वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तीस साल रखी गई है बाकियों की तरह। उसके अलावा सीनियर असिस्टेंट की रिक्रूटमेंट है, जिसमें कि आपने अगर टेन प्लस टू कर रखी है किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से, साथ में आपकी typing speed 35 word per minute की है, कंप्यूटर वर्ड प्रोसेसिंग और स्प्रेडशीट की आप नॉलेज रखते हैं, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। 33 मैक्सिमम जो है एज लिमिट रखी गई है, 18 से कम और 33 ईयर से ज़्यादा आपकी नहीं होनी चाहिए। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे बात करें कि अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई करने के लिए यहाँ पे उन्होंने लिंक दिया है। ये लिंक आपको सेम हमारी वेबसाइट पर भी मिल जाएगा, वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। टाइटल के ऊपर क्लिक करेंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाएगा, वहाँ पे Apply Online का लिंक होगा, उसके ऊपर क्लिक करेंगे, सीधा हमारी वेबसाइट पर ले जाएगा। सारी जानकारी डिटेल में आपको वहाँ पे मिल जाएगी और वहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक्स के सेक्शन पे क्लिक करके आप इसके लिए आवेदन भी कर पाएंगे। जैसे अप्लाई कर देंगे ऑनलाइन मोड से, उसके बाद जो है आपको क्या करना है, आपको जो फॉर्म होगा एप्लीकेशन फॉर्म, उसको जो है वो सेल्फ अटेस्टेड करना है और ये ईमेल पे भेज देना है। यहाँ पे सारी जानकारी लिखी गई है, ये ईमेल एड्रेस दे रखा है, यहाँ पे आपको भेज देना है। ऊपर लिख दीजिएगा application for the post of की किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, अप्लाई कर रहे हैं, माफ़ कीजिएगा, और साथ में आपका नाम जो है वो बता देना है और ये सब्जेक्ट लाइन में लिखना है। उसके अलावा जो है वो 2 जुलाई लास्ट डेट रखी गई है, 2 जुलाई के बाद आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे, तो जितनी जल्दी हो सके अप्लाई कर दीजिए। अगर आपका सिलेक्शन होता है तो यहाँ पे जो है आपको अच्छी खासी सैलरी भी मिल जाएगी। उसके अलावा दोस्तों बात करें यहाँ पे selection process की, तो selection process में यहाँ पे जो है वो ज़्यादा डिटेल में कुछ भी नहीं लिखा गया है। रिटन टेस्ट हो सकता है, अगर टाइपिंग वाली जॉब के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ पे आपका स्किल टेस्ट लिया जा सकता है। उसके बाद पर्सनल इंटरव्यू के माध्यम से आपका सिलेक्शन हो जाएगा। एप्लीकेशन फीस के बारे में यहाँ पे कुछ जो है वो मैंने फिलहाल रीड नहीं करा है, मुझे लगता है एप्लीकेशन फीस नहीं है, बाकी आप चेक कर लीजिएगा, अगर होगी तो आपको पता चल जाएगा। बाकी आप अप्लाई कर सकते हैं, लिंक आपको जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए, और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी, और मैंने आपको सारी जानकारी जो है इंपॉर्टेंट दे दी है। बाकी कुछ छूट गया उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। आप जो है वो notification रीड करें, बिना notification को रीड करें अप्लाई मत करिएगा। बाकी ये लोकेशन जो है आपको पता है सिलचर एक जगह है, वहाँ पे असम में जो है वो रहने वाली है और वहीं पे आपका जो है काम रहेगा। तो thank you very much दोस्तों वंस अगेन, और मिलेंगे ऐसी किसी नई जॉब अपडेट के साथ दोबारा से। तब तक आप अपना ख्याल रखिए।